Hello students, welcome back again. My name is Mahendra Sharma from biology department PCCP division. हम लोग लास्ट क्लास में स्टार्ट कर चुके हैं CLASS 9 का chapter first fundamental unit of life, जिसके लास्ट लेक्चर में हमने देखा था double membrane bounded cell organelle, जिसमें हमने स्टडी की थी प्लास्टिड्स एंड माइटोकॉन्ड्रिया की। आज हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं नेक्स्ट टॉपिक हमारा जो है single cell membrane bounded organelles, जिसमें कौन-कौन आते हैं? Endoplasmic reticulum, Golgi body, lysosomes, peroxisomes and glyoxysomes. तो वन बाय वन हम स्टार्ट करने जा रहे हैं। तो फर्स्ट हमारा आता है इसके अंदर single membrane bounded cell organelle, जिसमें हम स्टार्ट करेंगे पहला topic endoplasmic reticulum, then Golgi body, endoplasmic reticulum. Second start करेंगे हम लोग गोल्जी बॉडी, देन थर्ड होगा हमारा लाइसोसोम, पेरोक्सिसोम्स और लास्ट होगा हमारा ग्लाइऑक्सीसोम्स, राइट। तो इस लेक्चर में हम लोग दो सेल ऑर्गेनल कवर करेंगे, endoplasmic reticulum and Golgi body. शुरू करते हैं हमारा फर्स्ट टॉपिक एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। तो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम क्या होता है? बेसिकली साइटोप्लाज्म के अंदर एक membrane bounded network like structure दिखती है, वो एंडोप्लाज्मिक होती है। किसने डिस्कवर किया था? Endoplasmic discovered by three scientist हैं, पोर्टर, क्लैड एंड फुलन। इन्होंने डिस्कवर किया था एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। आइडेंटिफाई कैसे करें, कहाँ प्रेजेंट होता है? तो साइटोप्लाज्म के अंदर नेटवर्क ऑफ मेम्ब्रेन्स, मेम्ब्रेन्स का नेटवर्क जो दिखता है वो होता है हमारा endoplasmic reticulum. Then cell organelles की बात करें तो कंप्लीट लिविंग सेल की अगर बात करूं तो प्रेजेंट किसमें होता है? Present all eukaryotic cell except prokaryotic cell and mammalian RBC और erythrocyte. Mammalian RBC means human being की आरबीसी में एब्सेंट होता है एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। ह्यूमन बीइंग की आरबीसी में सारे सेल ऑर्गेनल एब्सेंट होते हैं। ऐसा क्यों? क्योंकि आरबीसी का रोल क्या है? ट्रांसपोर्टेशन ऑफ गैसेस करवाना, ऑक्सीजन को ट्रांसपोर्ट करवाना। अगर वहाँ पे लिविंग ऑर्गेनल्स जो है हमारे सेल ऑर्गेनल्स जो लिविंग है, अगर उनकी लोकेशन या वो वहाँ प्रेजेंट होंगे तो वो भी क्या काम करेंगे? वो अपनी एक्टिविटी को पूरा करने के लिए ऑक्सीजन को कंज्यूम करेंगे, जो क्या होगा, आरबीसी का काम यहाँ पे क्या हुआ, आरबीसी का काम होता है ट्रांसपोर्टेशन गैसेस करवाना, तो आगे गैसेस ट्रांसपोर्ट कम कर पाएगा, इसलिए वहाँ पे एक्सेप्शन होता है mammalian RBC and all prokaryotic cells. Prokaryotic cell में सेल ऑर्गेनल कोई सा भी नहीं होता है राइबोसोम के अलावा, राइट। एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम जो स्ट्राइटेड मसल्स होती हैं हमारी, उनके अंदर इनको सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम भी कहते हैं। अब देखते हैं स्ट्रक्चर ऑफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। तो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम की अगर स्ट्रक्चर की बात करूं तो सबसे पहले आता है सिस्टर्ने। सिस्टर्ने क्या होते हैं? These are long flattened unbranched structure. Long है, फ्लैटेंड है, अनब्रांच्ड स्ट्रक्चर है। कहाँ पे प्रेजेंट होती हैं? These present found in the cell. कहाँ प्रेजेंट है? जहाँ पे एक्टिवली क्या हो रहा है, प्रोटीन का सिंथेसिस हो रहा है। किसका सिंथेसिस हो रहा है? प्रोटीन का सिंथेसिस हो रहा है। अगर मैं डायग्रामेटिक दिखाऊं, स्ट्रक्चर हमारी ये रही, इसके अंदर अगर हम देखें एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम की बात करूं तो अगर न्यूक्लियस की बात करें हम लोग, न्यूक्लियस, न्यूक्लियस के बाहर nuclear membrane, then nuclear membrane से अटैच क्या होता है हमारा एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। तो जो ये पार्ट बना है, ये पार्ट हमारा होता है cisternae. Means endoplasmic reticulum three different component से मिलकर बना होता है। पहला होता है सिस्टर्ने, जो क्या होती है long flattened tube like structures होती हैं, जो एक्टिवली वहां वर्क कर रही हैं जहां पे प्रोटीन का सिंथेसिस हो रहा है सेल के अंदर। देन इसके अलावा स्मूथ के अलावा और जो होंगी वो होंगी, ये हो गया हमारा ट्यूब्यूल्स। सेकंड स्ट्रक्चर ट्यूब्यूल्स होती हैं। These are smooth endoplasmic reticulum जो ट्यूब्यूल्स बना रहा है। सेकंड सेगमेंट ये ट्यूब्यूल्स। फर्स्ट था हमारा सिस्टर्ने। अब यहाँ पे एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का जो पार्ट हमें दिख रहा है सिस्टर्ने वाला पार्ट, उसके ऊपर क्या अटैच्ड है? उसके ऊपर अटैच्ड हैं राइबोसोम्स। जो ग्रेन्यूल लाइक स्ट्रक्चर यहाँ दिख रही है राइबोसोम्स। एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम पे वो पोजीशन, वो लोकेशन जहाँ पे सिस्टर्ने के ऊपर अटैच हैं राइबोसोम्स, उसकी वजह से उसे हम कहते हैं आर ई आर। किसका पार्ट हो गया? एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का टू डिफरेंट टाइप्स हो गए, एक होता है आर ई आर, एक होता है एस ई आर। तो यहाँ देखिए इस सेगमेंट के अंदर जहाँ पे एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के सिस्टर्नम वाले पार्ट पे राइबोसोम्स अटैच होते हैं, उनका रोल होता है वो प्रोटीन को सिंथेसाइज करते हैं। उसी सेगमेंट में एक और हमें दिख रहा है यहाँ पे जो हमने बनाया था ट्यूब्यूल्स। ट्यूब्यूल्स के ऊपर राइबोसोम्स प्रेजेंट नहीं है क्योंकि वहाँ उसकी स्ट्रक्चर कैसी है, smooth endoplasmic reticulum, smooth surface है, तो राइबोसोम वहाँ अटैच नहीं होते। थर्ड पार्ट जो रह गया वो था वेसिकल्स। इन्हीं फॉर्म के अंदर राइबोसोम के साथ कुछ वेसिकल्स भी होती हैं।
तो राइबोसोम एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम बेसिकली किस किस से मिलके बना हुआ है? पहला था सिस्टर्ने, सेकंड है हमारा ट्यूब्यूल्स और थर्ड है वेसिकल्स। तो तीनों से मिलके एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम की स्ट्रक्चर बनी हुई होती है। वापस चेक करते हैं one by one complete description के साथ। पहला cisternae, these are long flattened structure, long flattened unbranched structure जो क्या है पैरेलली अरेंज है। सारी कैसी है? पैरेलली। देखो अगर इंडिविजुअल बनाएं तो स्ट्रक्चर कुछ इस तरह से है, लॉन्ग है, फ्लैटेंड है, पैरेलली अरेंज है और सेल के अंदर कहाँ प्रेजेंट होगी? जहाँ पे सेल प्रोटीन सिंथेसिस एक्टिवली काम कर रहा है वहाँ पे प्रेजेंट होती हैं। सेकंड वेसिकल्स, वेसिकल्स क्या है? स्पेरिकल और राउंडेड शेप है, राउंडेड शेप है, स्पेरिकल शेप है। लोकेशन अगेन क्या काम करेगा? सेल के अंदर जहाँ पे सेल सिंथेटिक एक्टिवली सेल जहाँ पे वर्क कर रही है वहाँ पे प्रेजेंट होती हैं ribosomes attach. Third tubules, tubules जो होती हैं small smooth, smooth wall and have tubular structure, साथ ही साथ ये ब्रांच्ड भी होती हैं। मीन्स एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के सिस्टर्न वाले पार्ट बड़ी सिंपल सिंपल हैं। ये क्या होते हैं? ट्यूब्यूल्स जो होती हैं वो होती हैं branch structure, these are branch structure means branch में फैला हुआ है। देन इन कहाँ मिलेगा ये भी? जहाँ पे एक्टिवली सेल में लिपिड्स का सिंथेसिस हो रहा है, लिपिड जहाँ बन रहा है वहाँ पे प्रेजेंट होती हैं। अब एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में प्रोटीन कौन बना रहा है, लिपिड कौन बना रहा है, उसके लिए हमें डिस्क्रिप्शन पढ़ना पड़ता है, टाइप्स ऑफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। तो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम टू टाइप का है, ऑन द बिहाफ ऑफ उनकी सरफेस कैसी है। एक होता है रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम जिसे हम कहते हैं R E R, rough endoplasmic reticulum. जब ये रफ सरफेस है तो इसकी सरफेस पे राइबोसोम्स अटैच होते हैं। राइबोसोम्स अटैच हैं तो राइबोसोम्स को हम कहते हैं प्रोटीन फैक्ट्री। राइबोसोम्स क्या काम करता है? प्रोटीन सिंथेसिस करता है। तो आर ई आर की स्ट्रक्चर के ऊपर राइबोसोम्स अटैच है तो यहाँ पे क्या होगा, ये प्रोटीन सिंथेसिस में हेल्प करेंगे। किसमें हेल्प करेंगे? प्रोटीन के फॉर्मेशन में हेल्प करेंगे। जबकि स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होता है वो किसका बना हुआ है? ट्यूब्यूल्स का बना हुआ और कुछ वेसिकल्स का बना हुआ है। एस ई आर किसमें हेल्प करेगा? एस ई आर हेल्प करता है लिपिड के फॉर्मेशन में, राइट। तो एस ई आर किसके फॉर्मेशन हेल्प कर रहा है? लिपिड के फॉर्मेशन में, स्टेरॉइड्स के फॉर्मेशन में, हार्मोन्स के फॉर्मेशन में हेल्प करेगा। जबकि आर ई आर हेल्प करता है प्रोटीन के सिंथेसिस में हेल्प करता है। अब दोनों के अंदर कुछ डिफरेंशिएट मैनर में हम लोग स्टडी करते हैं। पहला अगर हम बात करें करेक्टरिस्टिक्स की बात कर लेते हैं वन बाय वन। पहला हम ले रहे हैं राइबोसोम्स। तो राइबोसोम्स कहाँ प्रेजेंट होते हैं? राइबोसोम्स प्रेजेंट होते हैं आर ई आर के अंदर सिस्टर्ने की स्ट्रक्चर के ऊपर।
जबकि राइबोसोम्स एब्सेंट किसमें होते हैं? राइबोसोम्स एब्सेंट होते हैं S E R smooth endoplasmic reticulum में। कंपोनेंट्स किस किस से मिलके बना हुआ है? तो R E R rough endoplasmic reticulum मिलके बना हुआ है। मोस्ट ऑफ द पार्ट किसका होता है? इसका सिस्टर्नी, और वेरी फ्यू पार्ट जो होता है वो होता है वेसिकल्स का, राइट। जबकि बात करें कंपोनेंट्स एस ई आर के लिए तो यहाँ पे मैक्सिमम होता है ट्यूब्यूल्स और कुछ अमाउंट में होते हैं वेसिकल्स की फॉर्म। तो ये हो गया दोनों का कंपोनेंट्स का कंपोजिशन हुआ कैसे। देन बात करें आर ई आर क्या करेगा, प्रोटीन सिंथेसिस में कौन हेल्प करता है? प्रोटीन आर ई आर बनाता है। प्रोटीन आर ई आर बनाने में हेल्प करता है। क्यों? प्रोटीन आर ई आर के पास क्या है? आर ई आर के पास है राइबोसोम्स। इस राइबोसोम्स की वजह से आर ई आर क्या काम करेगा? प्रोटीन बनाने में हेल्प करता है। जबकि बात करें प्रोटीन सिंथेसिस के लिए एस ई आर क्या अवेलेबल होता है? नहीं होता। क्यों? क्योंकि यहाँ पे राइबोसोम्स तो प्रेजेंट है ही नहीं। सेकंड, डिफ्रेंशिएट है स्टेरॉइड्स और लिपिड सिंथेसिस और हार्मोन जो होते हैं वो आर ई आर नहीं बनाता। कौन बनाएगा? वो बनाता है एस ई आर। एस ई आर किसमें हेल्प कर रहा है? स्टेरॉइड्स, लिपिड्स और हार्मोन्स को बनाने में हेल्प कर रहा है। प्रोटीन को बनाने में आर ई आर हेल्प कर रहा है। ऑक्यूरेंस कहाँ कहाँ मिलता है? तो सेल जहाँ एक्टिवली वर्क कर रही है, किसको लेके? प्रोटीन, जहाँ प्रोटीन बन रहा है सेल के अंदर, वहाँ पे सबसे ज़्यादा एक्टिव होता है आर ई आर। पैनक्रेटिक सेल होती है, लीवर सेल होती है, इनमें क्या होती है सबसे ज़्यादा आर ई आर यहाँ पे वर्क कर रही है, क्योंकि प्रोटीन सिंथेसाइज की साइट है ये। जबकि एस ई आर की बात करें, एस ई आर वहाँ मिलेगा जहाँ पे क्या होगा, जहाँ पे मिलेगा सबसे ज़्यादा इंटेस्टाइन वॉल की बात कर लेते हैं, ल्यूकोसाइट सेल होती है, लिपिड्स के फॉर्मेशन में, स्टेरॉइड्स के फॉर्मेशन में और हार्मोन्स के फॉर्मेशन में कौन हेल्प करता है? S E R, also called granular E R, इनको ग्रेनुलर ई आर भी कहते हैं, जबकि इनको अग्रेनुलर ई आर भी कहते हैं। लास्ट सबसे इंपॉर्टेंट अगर बात करूं, कनेक्टिव कहाँ पे इनकी लोकेशन होता है, कहाँ पे है। अगर डायग्रामेटिक देखें, डायग्राम में हम देखें तो डायग्राम के अंदर देखें तो सबसे पास में जो ये जोन है एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में आर ई आर वाला पार्ट, कौन सा पार्ट? आर ई आर, जो आर ई आर वाला पार्ट था वो नियर द न्यूक्लियस है। किसके पास में? न्यूक्लियस के पास में। जबकि एस ई आर वाला पार्ट देखें, एक सेल के अंदर न्यूक्लियस भी है और सेल मेम्ब्रेन भी है, तो S E R smooth endoplasmic reticulum किसकी तरफ होता है? ये होता है प्लाज्मा मेम्ब्रेन या सेल मेम्ब्रेन की तरफ। तो इनकी लोकेशन क्या हो गई? इनकी लोकेशन हो गई फर्स्ट, अगर बात करें आर ई आर की तो इसकी लोकेशन है near the nuclear membrane, nuclear membrane के पास होता है। जबकि बात करें एस ई आर की तो ये किसके पास होगी?
Plasma membrane and Golgi body, इनके पास इनकी लोकेशन होती है। तो ये था हमारा एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। अब एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के कुछ फंक्शन, फंक्शन तो होंगे, कोई सेल ऑर्गेनेल तो कोई ना कोई काम तो वो कर रहा है। तो सबसे पहला फंक्शन सपोर्ट, सपोर्ट प्रोवाइड करवाता है, provide internal support to matrix. जो सेल के अंदर, जो सेल के अंदर साइटोप्लाज्म है उसको, उस मैट्रिक्स को क्या काम करवा रहा है, इंटरनल सपोर्ट प्रोवाइड करवा रहा है। कह सकते हैं कि स्केलेटन या फ्रेमवर्क बना रहा है। Second, transport of materials, materials को ट्रांसपोर्ट करने में ईआर क्या काम कर रहा है, ER facilitates transport of materials from the one part to another part of the cell. एक सेल से दूसरे सेल में और एक पार्ट से दूसरे पार्ट में ट्रांसपोर्ट ऑफ मटेरियल्स करवाने में भी हेल्प करता है। Exchange of materials, exchange of material करवाने में भी कौन हेल्प करता है, ईआर हेल्प करता है। Exchange of materials between the cytoplasm and nucleus, nucleus और साइटोप्लाज्म के बीच में जो एक्सचेंज ऑफ मटेरियल होगा वो भी कौन करवा रहा है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम करवा रहा है। प्रोटीन सिंथेसिस में हेल्प करता है क्योंकि एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के पास क्या है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के पास है आरईआर। क्या है वहां पे, RER, rough endoplasmic reticulum. Rough endoplasmic reticulum के पास क्योंकि ईआर के ऊपर राइबोसोम्स प्रेजेंट है तो किस में हेल्प करेगा, वो प्रोटीन के सिंथेसिस में हेल्प करेगा। देन अदर सब्सटेंस जो बनाते हैं, हॉर्मोन्स हो गए, लिपिड्स हो गया, स्टेरॉइड्स हो गया, वो कौन, कौन फॉर्मेशन करेगा उनकी, स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम हेल्प करता है। Synthesis of phospholipids, cholesterol, steroid hormone etcetera. अब स्टेरॉइड हार्मोन्स क्या होते हैं, टेस्टिस के अंदर टेस्टोस्टेरोन एंड फीमेल की बात करें तो वहाँ पे ओवरी से रिलीज होता है एस्ट्रोजन, प्रोजेस्टेरोन, ये क्या है, स्टेरॉइड हार्मोन होते हैं जो कौन हेल्प कर रहा है, एसईआर उनको सीक्रेट करने में हेल्प कर रहा है। डिटॉक्सिफिकेशन, सेल को डिटॉक्सिफाइड करने में भी हेल्प करता है। Formation of organelles, endoplasmic reticulum का जो एसईआर वाला पार्ट है, स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, वो प्रोड्यूस करता है गोल्जी बॉडी को, लाइसोसोम्स को एंड वैक्यूल को। तो मीन्स दूसरे सेल ऑर्गेनल का डेवलपमेंट या फॉर्मेशन भी किससे हो रहा है, ईआर से हो रहा है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से। Formation of membrane, membrane formation, plasma membrane जो है, plasma membrane and other cellular membrane जो होती है वो किसके थ्रू बनी होती है, वो भी ईआर बनाता है। These are the most important function of endoplasmic reticulum. Next हमारा टॉपिक आता है गोल्जी बॉडी। तो गोल्जी बॉडी का फॉर्मेशन हुआ क्या से, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से हुआ है। तो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के फॉर्मेशन से क्या हो रहा है, गोल्जी बॉडी बन रहा है। एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, गोल्जी बॉडी।
तो सेकंड हम लोग कहाँ तक पहुँच गए? सेकंड हम पहुँच गए गोल्जी बॉडी, जो भी single cell membrane bounded structure है, जिसकी फॉर्मेशन भी कहाँ से हुई? एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से हो रही है। अब it was discovered by Camillo Golgi. Camillo Golgi ने इसको डिस्कवर किया था। अगेन कहाँ प्रेजेंट होता है, कहाँ एब्सेंट होता है? It is absent in prokaryotic cell. Prokaryotic cell में एब्सेंट होता है। इसके अलावा जो मैमिलियन आरबीसी होती है उनके अंदर ये एब्सेंट होता है, और प्लांट्स में फ्लोएम के अंदर जो सीव ट्यूब होती है उनके अंदर भी गोल्जी बॉडी एब्सेंट होता है। प्लांट के केस की बात करें तो प्लांट के अंदर गोल्जी बॉडी को क्या कहते हैं? डिक्टियोसोम कहते हैं। क्या कहेंगे? डिक्टियोसोम कहेंगे। देन स्ट्रक्चर की बात करें तो गोल्जी बॉडी एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से ही बना हुआ है। तो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम किस किस से मिलकर बना हुआ था? Cisternae, tubules and vesicles. Cisternae, vesicles and tubules. Tubules, cisternae, vesicles and tubules से मिलकर क्या बना हुआ है? गोल्जी बॉडी बना हुआ है। इसी के फॉर्मेशन से क्या बना था? एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम बना था। सिंगल मेम्ब्रेन बाउंडेड स्ट्रक्चर होती है। देन डायग्रामेटिक देखें, अब एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम और गोल्जी बॉडी कैसे अपीयर हो रहा है। तो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम जो पार्ट था, again I will draw nucleus, then nucleus से क्या होगा? एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से जो वेसिकल्स अराइज हैं, वेसिकल्स वाला पार्ट है, वो वेसिकल्स क्या काम करेंगी? वो वेसिकल्स जो पैकेजिंग करके मटेरियल्स को लेके आती हैं, उनको कौन एक्सेप्ट करता है? उनको एक्सेप्ट करता है गोल्जी बॉडी का जो सिस फेज है। सिस फेज कौन सा है? सिस फेज जो क्या काम करेगा? Receiving side of Golgi apparatus. Golgi body का वो पार्ट है जो रिसीव करेगा मटेरियल्स को एज वेसिकल्स के फॉर्म में, जो कहाँ से आई थी? एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से रिलीज होके आई थी। अब यहाँ पे जब ये सिस फेज इसको एक्सेप्ट करेगा तो वहाँ पे होगा रीमॉडिफिकेशन। मॉडिफिकेशन होगा यहाँ पे, जो भी सब्सटेंस पैक होके यहाँ पे आए वो मॉडिफाइड होंगे, मैच्योर होंगे, और मैच्योर होने के बाद ये जो सिस्टर्ने वाला पार्ट है, सिस्टर्ने वाले पार्ट से क्या होंगे? डिटेच होगा वेसिकल्स की फॉर्म में अगेन। तो क्या हो रहे हैं?
आफ्टर मॉडिफिकेशन पैकेजिंग करके वापस रिलीज किया जा रहा है। तो वो फेज गोल्जी बॉडी का जो वापस पैकेजिंग करके लॉन्च कर रहा है वो होता है इसका ट्रांस फेज। कौन सा फेज? ट्रांस फेज। ये रिसीविंग फेज है और ये शिपिंग फेज है, मतलब जहां से वापस रिलीज किया जाएगा, right. Secretory vesicles from the trans phase. Trans phase से क्या होगा, जो वेसिकल्स होगा वो एज सीक्रेटरी नेचर में सीक्रेट कर दिए जाएंगे। अब इन वेसिकल्स में कुछ प्राइमरी लाइसोसोम्स बना लेंगे, कुछ प्रोटीन को सिंथेसाइज करके पैकेजिंग का काम कर देगा, कुछ लिपिड्स को पैकिंग करके भेज देंगे। तो this is basic structure of Golgi apparatus और गोल्जी बॉडी। नेक्स्ट हम बात करें स्ट्रक्चर की और फंक्शन की। फंक्शन क्या है? It involve in the cell secretion and act as storage, modification and packaging, condensation और पैकेजिंग मेम्ब्रेन। तो जो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से मटेरियल डिजाइन होके तैयार होके आया था, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से जो पैकेजिंग होके वेसिकल्स की फॉर्म में रिसीव किया था गोल्जी बॉडी ने, उसको कौन रिसीव कर रहा है? Golgi body. गोल्जी बॉडी उसको वापस रीयूनाइट, रिफॉर्म, मॉडिफाइड करके क्या कर देगा? मॉडिफाइड कर देगा सबसे पहले, देन मॉडिफाइड करने के बाद उसको पैकेजिंग करके रिलीज कर देगा, आगे ट्रांसफर कर देगा, synthesis and packaging, packaging of materials, materials को पैकेजिंग करने का काम कर देगा। Second again very important term, it forms acrosomes of sperm. जो स्पर्म एक सेल ऑर्गेनल है, स्पर्म के जो सेल ऑर्गेनल्स होते हैं, सेल ऑर्गेनल्स ऑफ स्पर्म। एक्रोसोम क्या होता है? एक्रोसोम एक पाउच बैग लाइक स्ट्रक्चर होता है स्पर्म सेल में, जो क्या काम करता है? लाइटिक एंजाइम, हाइड्रोलाइटिक एंजाइम्स को कंटेन करता है, जो ओवा की जो एग है, एग की आउटर मेम्ब्रेन को डिसोल्व कर देता है ड्यूरिंग द फर्टिलाइजेशन साइड। भी जब फर्टिलाइजेशन होगा तब स्पर्म के अंदर एक्रोसोम होता है, वो क्या काम करेगा? वो ओवा को पेनिट्रेट करेगा और उसकी मेम्ब्रेन को डिसोल्व कर देगा और फर्टिलाइजेशन टेक प्लेस। फर्टिलाइजेशन के लिए इंपॉर्टेंट है। देन एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से क्या बना? गोल्जी बॉडी बना। और गोल्जी बॉडी से क्या बन रहा है? Formation of lysosomes, formation of lysosomes भी हो रहा है, लाइसोसोम्स। तो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, गोल्जी बॉडी और लाइसोसोम्स तीनों को हम लोग एक साथ कहते हैं Endomembranous system. Endomembrane system क्या होता है? इट मींस जितने भी सेल ऑर्गेनल इसमें आते हैं वो एक दूसरे से कोऑर्डिनेशन वे में वर्कआउट करते हैं, मींस एक दूसरे से कनेक्टिव लिंक शो करते हैं। तो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से क्या बना? एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के फॉर्मेशन से गोल्जी बॉडी का फॉर्मेशन हो रहा है, और गोल्जी बॉडी फॉर्मेट क्या कर रही है? लाइसोसोम्स को डेवलप कर रही है। तो इट फॉर्म्स लाइसोसोम्स। तो तीनों क्या हो रहे हैं? एंडोमेम्ब्रेनस सिस्टम शो कर रहे हैं। Then synthesis of cell wall material, जो सेल वॉल बनती है ना उसके मटेरियल को भी कौन डिजाइन करता है? उसके मटेरियल को भी डिजाइन करने में हेल्प करता है Golgi body. Formation of plasmalemma, plasmalemma क्या होता है? प्लाज्मा लेमा सेल मेम्ब्रेन को ही बोलते हैं ना, तो उसके फॉर्मेशन में भी हेल्प कौन कर रहा है? गोल्जी बॉडी कर रहा है। इन सब के अलावा सेल प्लेट फॉर्मेशन, प्लांट्स की बात करें तो एक सेल से जब दो सेल डिवाइड होती है, सेल डिवीजन चल रहा होता है, तो उनके अंदर फॉर्मेशन किसके थ्रू होगा? दो सेल के बीच में एक प्लेट बन जाती है जो दो सेल को डिवाइड कर देती है, वो होता है सेल प्लेट फॉर्मेशन, वो भी क्या होगा? During the plant cell division formation, तो उसमें भी कौन हेल्प करता है? गोल्जी बॉडी हेल्प करता है, राइट। तो आज हमने देखा single cell membrane bounded structure, उसमें हमने सबसे पहले देखा एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के फॉर्मेशन से क्या बना? गोल्जी बॉडी बना। गोल्जी बॉडी अपने आप में क्या कर रहा है? काफी सारे मेन फंक्शनिंग पार्ट कर रहा है। लाइसोसोम बना रहा है, एक्रोसोम को बना रहा है, सेल मेम्ब्रेन बना रहा है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन बना रहा है, सेल प्लेट बना रहे हैं, राइट। नेक्स्ट लेक्चर में हम पढ़ेंगे एक और इंपॉर्टेंट टॉपिक जो है लाइसोसोम। लाइसोसोम को सुसाइडल बैग भी कहते हैं। इसके बाद होगा पेरोक्सिसोम्स। पेरोक्सिसोम्स प्लांट और एनिमल सेल दोनों में अलग-अलग वर्क करता है। ग्लाइऑक्सीसोम्स जो बेसिकली प्रेजेंट होता है प्लांट सेल के अंदर, means single cell membrane bounded की बात करें तो दो सेल ऑर्गेनल जो थे हमारे एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम और गोल्जी बॉडी जो हमने आज इस लेक्चर में कवर किया है। नेक्स्ट लेक्चर में हम स्टार्ट करेंगे लाइसोसोम्स, पेरोक्सिसोम्स एंड ग्लाइऑक्सीसोम्स। आज के लेक्चर में इतना ही। Thank you so much.